हाय एवरीवन, फिर से हाजिर हो गया हूँ एक और न्यू वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। और दोस्तों ये जो अपडेट किया है ईपीएफ पोर्टल ने, दो अपडेट किया है। तो अपडेट है बैंक केवाईसी को लेकर के अपडेट किया है ईपीएफ पोर्टल ने। तो दोनों अपडेट के बारे में आप लोगों को डिटेल्स में बताने वाला हूँ, साथ में दिखाऊंगा भी। दोस्तों जैसे कि कुछ ही टाइम पहले ईपीएफ ने अपडेट किया था, अपना पीएफ अकाउंट में एसबीआई बैंक को ऐड करते हैं तो आपका रिक्वेस्ट जो है एम्प्लॉयर के पास नहीं, डायरेक्टली बैंक के पास जाते हैं। इसका कुछ टाइम बाद जितना भी बैंक है सारे बैंक का रिक्वेस्ट आपकी एम्प्लॉयर के पास नहीं, डायरेक्टली बैंक के पास जाते थे। तो दोस्तों ईपीएफ पोर्टल ने सारे चीज़ को बदल दिया है, एक न्यू अपडेट किया है। तो क्या अपडेट किया है तो चलिए आपको लेकर चलता हूँ यूनिफाई पोर्टल पर, वहाँ पर आपको दिखाई देता है कि क्या अपडेट किया है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। आप हमारे चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आगे भी आपको P F U A N related helpful knowledge video मिलते रहे। आपको पीएफ यूएन रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम है, मेरा Instagram I D technical Mithun India screen पर शो कर रहा है, आप मैसेज कर सकते हैं, साथ में प्लीज़ फॉलो भी कर लेना। तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं।
तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ यूनिफाई पोर्टल पर। और दोस्तों न्यू अपडेट को देखने के लिए आपको सफलतापूर्वक लॉगिन कर लेना है। एक U A N number, password and captcha enter करके लॉगिन कर लेना है। करते नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा और आपको एक अलर्ट मैसेज देखने को मिल जाएगा। अलर्ट मैसेज को कर देते हैं लेटर। नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। दोस्तों ये जो अपडेट है, इस अपडेट को देखने के लिए आपको चलना पड़ेगा केवाईसी सेक्शन पर। इसके लिए हमें मैनेज ऑप्शन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट केवाईसी सेक्शन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। आपको स्लाइड डाउन करके नीचे आना है। नीचे दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं केवाईसी पेंडिंग फॉर अप्रूवल। और दोस्तों यहाँ पर आईएफएससी कोड देख सकते हैं। आईएफएससी कोड से आप पता कर सकते हैं कौन सा बैंक की अकाउंट है। यह S B I bank account number. Bank K Y C क्या है यहाँ पर आप देख सकते हैं इकतीस मई दो हज़ार बाईस ग्यारह बज के दस मिनट में। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सीडेड बाय मेंबर और स्टेटस में आप देख सकते हैं वेरिफिकेशन अंडर प्रोसेस और रिमार्क्स में कुछ भी नहीं है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं डिलीट ऑप्शन। तो दोस्तों न्यू जो अपडेट है यही है कि आप अगर अपना पीएफ अकाउंट में एसबीआई का भी अकाउंट ऐड करते हैं तो आप खुद से डिलीट भी कर सकते हैं। दोस्तों अभी आप सोच रहे होंगे कि एसबीआई का भी ऑनलाइन वेरिफिकेशन नहीं होगा, तो दोस्तों ऑनलाइन ही वेरिफिकेशन होगा एसबीआई बैंक अकाउंट का। इसको आपको देखने को कहाँ मिलेगा, इसको देखने के लिए आपको आपको क्लिक करना है ऑनलाइन सर्विस पर। नेक्स्ट आपको claim form thirty one nineteen ten C and ten D पर क्लिक कर देना है। सो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं bank K Y C change in bank account number submit by you on. यहाँ पर आपको डेट देखने को मिल जाएगा। Pending is bank verification, you will be able to submit the claim once your bank account number is verified from bank. तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं S B I bank account online he verify होगा, लेकिन उसका ऑप्शन चेंज कर दिया है। तो दोस्तों ये है पहला नंबर अपडेट, ठीक है। सो दोस्तों मैं आपको दिखा दिया हूँ कि S B I bank account online he verify होगा।
और दोस्तों S B I bank account अगर आप पेंडिंग में रहता है काफ़ी दिन तक तो आप खुद से डिलीट भी कर सकते हैं। तो दोस्तों डिलीट करने के लिए यहाँ पर आपको डिलीट ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर एक पॉपअप शो करेगा, यहाँ पर आपको पूछा जा रहा है are you sure you want to delete, तो आप अगर श्योर है तो ओके पर क्लिक करेंगे। मैं यहाँ पर डिलीट करना चाहता हूँ तो यहाँ पर ओके पर क्लिक कर दिया हूँ। नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हैं एक और पॉपअप शो किया है के वाई सी डिलीटेड सक्सेसफुली, तो हम सक्सेसफुली करना चाहते हैं। इसके बाद नेक्स्ट ओके पर क्लिक करेंगे। तो क्लिक करते ही यहाँ पर देख सकते हैं लोडिंग हो रहा है। लोडिंग होते ही यहाँ पर के वाई सी जो है डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं K Y C pending for approval, यहाँ पर कुछ भी नहीं है, नो रिकॉर्ड्स। तो अभी S B I bank account भी अगर काफ़ी दिन तक पेंडिंग में रहता है आप खुद से डिलीट कर सकते हैं, जैसे कि इस वीडियो में आपको दिखाया हूँ।
तो दोस्तों आपने देखा कि S B I bank account भी आप अपना पीएफ अकाउंट में ऐड करते हैं तो आपका एम्प्लॉयर के पास नहीं जाएगा। आप स्टेटस में आपको देखने को मिल रहा है वेरिफिकेशन अंडर प्रोसेस और रिमार्क्स में कुछ भी नहीं दिखा रहा है और बगल में आपको डिलीट ऑप्शन भी दिखा रहा है। तो ये अच्छा अपडेट है, गुड न्यूज़ है। काफ़ी टाइम हो जाता है बैंक से आपका S B I bank account verify नहीं होता है तो आप खुद से डिलीट भी कर सकते हैं आप। और साथ में आपको ये भी दिखा दिया हूँ कहाँ पर जाकर के आपको देखने को मिलेगा कि एस बी आई बैंक जो है डायरेक्टली बैंक से ही अप्रूव होगा। इसका अलावा बाकी बैंक अगर आप ऐड करते हैं, जैसे कि यूनियन बैंक आप ऐड करते हैं तो इसका जो रिक्वेस्ट है आपकी एम्प्लॉयर के पास जाएगा, जैसे कि स्टेटस में आप देख सकते हैं। तो दोस्तों यही दो न्यू अपडेट किया है बैंक के वाई सी को लेकर के यूनिफाई पोर्टल पर। तो दोस्तों इस दोनों अपडेट के बारे में आपको जानकारी दिया हूँ। कौन सा दोनों अपडेट से आपको कौन सा अपडेट अच्छा लगा है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू एक अपडेट के साथ। तब तक अपना ख्याल रखना, सुरक्षित रहना। तब तक के लिए बाय बाय।